हाई फ्रेंड्स आज मैं आपके साथ में शेयर करने जा रही हूं अंडा बिज्यानी और यह काफी टेस्टी बनती है और घर के सामानों से ही बन जाती है और फटा-फट बनती है तो चले देखते हैं यह रैसे भी कैसे बनती है तीन कप जीरा पोलं लिया है हमने इन्हें अच्छे से दोएंगे गैस और इसमें हमने डाला है एक टेबल स्पून के आसपर तेल अब डालेंगे एक तिबल स्पून जीरा और अब हम इसमें डालेंगे यह जो हमने आपको चावल दिखाए थे और अब हम इसमें डालेंगे पानी तीन कप चावलो में हम एक कप पानी डालेंगे नमक डालेंगे और अब धकन लगाकर एक सीटी आने तक इसे पकाएंगे गैस की सीटी आ गई है गैस बंद कर देंगे हम गैस ऑन करेंगे गैस पे पैन चड़ाएंगे और पैन में हम डालेंगे चार टेबल स्पून क्यास पस तेल मसालो में हमने लिया है हाफ टेबल स्पून जीरा थोड़ी सी काली मिली दो हमने इलाइची लिया है एक हमने फूर लिया है तेज पस्ता लिया है और लॉंग लिया है और दालचीनी का टुकड़ा लिया है ये इसमें डाल देंगे मसाले आप अपनी साब से कुछ भी ले सक करें जाएं घरा को इसके बाद में डालेंगे प्याज थोड़ा सब मसाले करें गरम हो जाएं उसके बाद में डालेंगे प्याज दालेंगे अजिए लाएंगे प्यास हमारे फ्राइब हो चुके हैं और अब इसमें डालेंगे डो मीडियम साइज के आलू को हमने बारिक तुकुर में काटा है और इसे प्यास के साथ ने अच्छी से फ्राइब करेंगे अच्छा मैं अच्छान दघर अल autocon का कर दो सूके मसाले 1 Ellis बैभल या सुखे मसाले ठीशपून हन्दी नमक प्याद के मसाल के है एक टीशपून गरमम मसाला एक टेबल स्पून हमने दन्या पॉरर लिया है और एक टेबल स्पून ही इसमें लालमीश कम्र्र अड्रक लसन पेस्ट चार टेबल स्पून पीस्ट चार टेल विए आसपास अड्रक लसन पेस्ट और इसमें चिसरा टालेंगे तृमाटल यह बड़े साइज का टामाट है बुल चुका है और हमारे ज़ोप थोगों फोड़ा है थोड़ा सा तमाटर मैश कर देंगी आलो हमारे दले में है और अब हम इसमें डालेंगे चार अंडे देखिए फ्रेंट्स अब इसे बीच पीच पे थोड़ा गैप करेंगे और अब हम इसमें डालेंगे अंडे यह हमने चार अंडे लिए हैं यह डालेंगे इसमें आप चाहे तो जाधा भी ले सकते हैं और आप चाहे तो कम भी ले सकते हैं थोड़ी सी जल्दियों को तोड़ देंगे और अब हम इसमें डालेंगे हरा धनिया यह हमने इसमें हरा धनिया डाग दिया है और अब धक्कन लगाकर पांस से साथ मिल तक इसे स्लो फ्लेम पर पकाएंगे यह देखे फ्रेंड्स हमारे अंडे का मसाला बन का रैडी हो चुका है और हमारे अंडे भी सॉफ्ट हो चुके हैं अब गैस को कर देंगे बन और इसकी तही लगाएंगे चावलों और हमने कुकर में ही छोर दिये है और अधे चावल हम ने बाहर निकाल लिए वे अब वैद्णे का मसाला लग को होस्क्त आक की देखने में काफ तेस्टी लगत रहा है खरोब थोड़ अठाएंगे और चावलों पी रखते जाएंगे इसी तरह हम पूरा रख देंगे चावलो के ओपर अंडे का मसाला देखे फ्रेंड्स हमने सारा मसाला चावलो पर डाल दिया है और अब हम इसमें यह जो हमने साइड में निकाल के रखे ते यह चावल डालेंगे हाम उपर से हराधनिया, मिर्ची और कड़ी पत्ता डालेंगे और इसे slow flame पर 10 मिट तक पकाएंगे झदकन जदकन यह हमने ढखन जदकन जदकन इसे पकने रख दिया है और इसे गैस की flame हमने पहले फूल की है बाद में हम slow कर देंगे और उसके बाद में इसे दस मिन तक पकाएंगे लीजे फ्रेंड्स बनकर रेडी है हमारी अंडा बिर्यानी बहुत जटपट बन गई और काफी टेस्टी बनी है एक बार इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राइ कीजिए घर के ही सामान से बनाईए और जटपट बनाईए खाईए और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज कॉमेंट बॉक्स में मुझे जरूर बताईए और मेरी वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए सबस्क्राइब कीजिए टैंक यू बाई